Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, मैं Physical Education की chepter wise MCQ questions का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से यह ओलंपिक टॉपिक से यह तीसरा वीडियो पार्ट थर्ड है। दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, किसी भी स्टेट की TGT, PGT, KVS, NVS, Rajasthan PTI, DSSB सभी की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQ questions पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। और डेली बेसिस पे chepter wise MCQs दिए जा रहे हैं, इसका भी प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में महिलाओं ने प्रथम बार प्रतिभाग किया? तो दोस्तों महिलाओं ने प्रथम बार प्रतिभाग 1900 पेरिस फ्रांस ओलंपिक में किया। ठीक है। एंड दोस्तों यहाँ पे यदि सीधे पूछा जाएगा कि सर्वप्रथम भारत के, भारत ने ओलंपिक में कब प्रतिभाग किया, तो भी 1900 होगा। भारत ने सर्वप्रथम 1900 में पेरिस फ्रांस में भाग लिया, जिसमें भारत के एंग्लो इंडियन नागरिक नॉर्मन प्रिचार्ड द्वितीय स्थान प्राप्त किए थे 200 मीटर दौड़ और 200 मीटर बाधा दौड़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक मोटो को किस विद्वान ने प्रतिपादित किया? तो दोस्तों ओलंपिक मोटो को प्रतिपादित किया, बनाया फादर हेनरी डिडान ने। ठीक है, फादर डिडान ने बनाया। ठीक है, ओलंपिक मोटो को किसने बनाया? फादर हेनरी डिडान ने बनाया। जैसा कि दोस्तों ओलंपिक मोटो कौन कौन से हैं? सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस, यानी फास्टर, हायर, स्ट्रांगर, यानी सीटियस और तेज, अल्टियस और ऊंचा, फोर्टियस और बलशाली। दोस्तों इसमें एक और नया शब्द जुड़ गया है टुगेदर, यानी साथ साथ। चौथा शब्द जुड़ा है टुगेदर, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है, यानी कि अब ओलंपिक मोटो चार हैं। कौन कौन से? सीटियस, अल्टियस, फोर्टियस और टुगेदर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में प्रथम बार शपथ ली गई? तो दोस्तों प्रथम बार शपथ लिया गया 1920 एंटवर्प ओलंपिक बेल्जियम में। और दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम बार डोपिंग के विरुद्ध कब शपथ लिया गया? तो यह 2000 के सिडनी ऑस्ट्रेलिया ओलंपिक में लिया गया और रैचेल हॉके जो ऑस्ट्रेलिया की महिला हॉकी दल की कप्तान थी उसने पहली बार डोपिंग के विरुद्ध शपथ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में पहली बार उद्घाटन समारोह में कबूतर छोड़े गए? तो दोस्तों यह भी 1920 एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक में उद्घाटन समारोह में पहली बार कबूतर छोड़े गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में आईओसी ने ध्वज में पांच छल्लों को मान्यता दी? पांच छल्लों को मान्यता आईओसी ने 1924 पेरिस फ्रांस में दी। ये ध्यान में रखिएगा। ये पांच छल्ले कौन कौन से हैं दोस्तों, किस किस रंग के होते हैं? नीला, पीला, काला, हरा, लाल। ये पांचों छल्ले डब्लू के आकार की दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कब और किस ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम ने पहला स्वर्ण पदक जीता? तो दोस्तों भारतीय हॉकी टीम ने 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जीता। जैसा कि दोस्तों हॉकी में अभी तक भारत ने कुल 12 पदक जीते हैं, जिसमें से दो हज़ार उन्नीस सौ अट्ठाईस से लेकर 2020 यानी टोक्यो जापान ओलंपिक तक कुल 12 पदक जीते हैं, जिसमें से 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य पदक। 8 स्वर्ण जो है 1928 से लेकर 1980 तक में 8 स्वर्ण जीते हैं, जिसमें से 1960 में इसने भारत ने रजत पदक जीता और 1968 व 1972 तथा उन्नीस दो हज़ार बीस के ओलंपिक में कांस्य पदक जीता। इस प्रकार अभी तक में हॉकी में भारत ने 12 पदक यानी 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य पदक जीता। अभी फिलहाल में जो 2020 का टोक्यो ओलंपिक 2021 में हुआ था संपन्न, वह उसमें भारतीय हॉकी टीम ने कांस्य पदक जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 1928 के भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? तो दोस्तों 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान जयपाल सिंह थे, जिसमें से छिहत्तर गोलों में से 32 गोल केवल ध्यानचंद ने किए थे। ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसा कि दोस्तों 2020 के टोक्यो ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान थे मनप्रीत सिंह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक को भारत का गोल्डन ओलंपिक कहा जाता है, कहा गया है? तो दोस्तों 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड को गोल्डन ओलंपिक भारत का कहा जाता है, क्योंकि 1928 में ही भारत ने पहला स्वर्ण पदक हॉकी में प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में पहली बार खेल गांव बनाए गए? तो दोस्तों पहली बार खेल गांव 1932 लॉस एंजल्स अमेरिका ओलंपिक में बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक का पहली बार दूरदर्शन पर ब्लैक एंड व्हाइट पर सीधा प्रसारण किया गया मेजबान देश में? तो दोस्तों यह 1936 बर्लिन जर्मनी में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है एच बी पी एम अमरावती यानी हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल अमरावती महाराष्ट्र की एक टीम ने किस ओलंपिक में शारीरिक गतिविधियों का प्रदर्शन किया? तो दोस्तों यह बा, यह बार बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इसका सही जवाब है 1936 बर्लिन जर्मनी ओलंपिक में हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल ने के एक टीम ने ओलंपिक में शारीरिक गतिविधियों का प्रदर्शन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारतीय खिलाड़ी ने प्रथम बार एकल स्पर्धा में ओलंपिक में कांस्य पदक जीता? तो किस भारतीय खिलाड़ी ने सबसे पहले जीता दोस्तों? के डी जाधव जी। ठीक है, कुश्ती में उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड में जीते और इन्होंने कांस्य पदक सत्तावन केजी भार वर्ग में जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेरियो ब्रायन नामक एथलीट ने शॉट पुट स्पर्धा में किस ओलंपिक में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था? तो उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड में प्राप्त किया था पेरोब्राइन नामक एथलीट ने। जैसे कि दोस्तों इनके नाम पर पेरोब्राइन तकनीकी भी बना है शॉट पुट में, यानी गोला फेंक में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल टीम ने चौथा स्थान प्राप्त किया? तो किस ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल टीम ने चौथा स्थान प्राप्त किया? 1956 मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल टीम ने चौथा स्थान प्राप्त किया। जैसा कि दोस्तों फुटबॉल के इतिहास में मैं इसको डिटेल में बता चुकी हूँ। जैसा कि दोस्तों भारतीय फुटबॉल टीम ने ओलंपिक में ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल जो है 1948 लंदन इंग्लैंड में पहली बार भाग लिया, जिसमें टीम के, भारतीय टीम के कप्तान टॉम बेंगल थे और भारत, भारतीय टीम पहला मैच दो एक से फ्रांस से हार गया था और एकमात्र गोल भारत की तरफ से सरंगापानी रमन ने किया था। और भारतीय फुटबॉल टीम दूसरी बार ओलंपिक में भाग लिया उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी फिनलैंड में, जिसके कप्तान शैलेश मुन्ना थे और भारत की टीम युगोस्लाविया से हार गई थी। और तीसरी बार भाग लिया भारतीय फुटबॉल टीम ने उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में, जिसमें जिसमें भारतीय फुटबॉल चौथा स्थान प्राप्त किया। ठीक है, चौथा स्थान प्राप्त किया मेजबान ऑस्ट्रेलिया को हराकर। पहली बार और आखिरी बार एक भारत का कोई स्थान था। उसके बाद चौथी बार भारतीय फुटबॉल टीम ने 1960 रोम इटली में भाग लिया और लगातार इस प्रकार चौथी बार भाग लिया। और इस 1960 में भारतीय टीम के कप्तान पीके बनर्जी थे और भारतीय फुटबॉल टीम क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई। और दोस्तों इस प्रकार इस ओलंपिक के बाद भारतीय फुटबॉल आज तक ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है। इस प्रकार 1948 में पहली बार भाग लिया, दूसरी बार उन्नीस सौ बावन में, तीसरी बार उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में और चौथी बार 1960 रोम इटली में। और यहाँ पे प्रश्न क्या था कि किस ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल टीम ने चौथा स्थान प्राप्त किया था? तो उन्नीस सौ छप्पन मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ओलंपिक एक देश के दो भिन्न शहरों में आयोजित हुआ? तो कौन सा ऐसा ओलंपिक था जो एक देश के दो शहरों में आयोजित हुआ था? तो 1956 मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया था पहली बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय, पहला भारतीय एथलीट जिसने ओलंपिक के फाइनल में प्रवेश किया, तो कौन था दोस्तों? ए थे मिल्खा सिंह, दो चा, जो 400 मीटर दौड़ में 1960 रोम ओलंपिक में चौथा स्थान प्राप्त किया। एंड दोस्तों मिल्खा सिंह उन्नीस के एशियाड खेलों में 200 मीटर व 400 मीटर में स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे और ये राष्ट्रमंडल खेलों में 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। और दोस्तों अमेरिका ने इन्हें हेजर्ड अवार्ड से नवाजा था। ठीक है, यानी कि पहला भारतीय एथलीट जिसने ओलंपिक में के फाइनल में प्रवेश किया था तो मिल्खा सिंह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डोपिंग में पहला लिप्त खिलाड़ी पाया गया। तो किस ओलंपिक में पहला केस पाया गया दोस्तों डोपिंग का? तो 1960 रोम इटली ओलंपिक में प्रथम केस पाया गया डोपिंग का, जो डेनमार्क का रोड साइकिलिंग साइकिलिस्ट था न्यूड एनमार्क जॉनसन, और स्वर्ण पदक प्राप्त के बाद यह मृत पाया गया। और यह रोनिकल और एम्फेटामाइन जैसे उत्तेजक पदार्थ ले रखा था जो सहनशीलता बढ़ाती है, जिसको यह अधिक ले लिया था और स्वर्ण पदक प्राप्त करने के बाद मृत पाया गया था। ठीक है, और दोस्तों जैसा कि ओलंपिक में प्रथम बार डोप टेस्ट कब किया गया? पहला केस तो 1960 रोम ओलंपिक में पाया गया, बट प्रथम बार डोप टेस्ट कब शुरुआत हुआ? तो उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी में स्वीडन के पेंटाथलीट गुनर लिलिंजेवाल का सबसे पहले किया गया और उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी से प्रारंभ हुआ डोप टेस्ट, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एशिया की धरती पर पहला ओलंपिक कब और कहां आयोजित हुआ? तो यह उन्नीस सौ चौसठ टोक्यो जापान में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक गान की रचना किसने की और वे किस देश के नागरिक थे? तो दोस्तों ओलंपिक गान की रचना स्पाइरास समारास और कोस्तिम पलामास ने किया था और वह यूनान के थे, यानी ग्रीस के। और दोस्तों इस ओलंपिक गान को प्रथम बार गाया गया 1960 के रोम ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में, पहली बार संगीत का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलंपिक गान प्रथम बार कब और किस ओलंपिक में गाया गया? तो 1960 रोम इटली ओलंपिक में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाई एल्टीट्यूड पर पहली बार ओलंपिक कब और कहां आयोजित हुआ? तो यह उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी मैक्सिको में आयोजित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ओलंपिक में डोप टेस्ट की शुरुआत हुई दोस्तों? जैसा कि मैं अभी तुरंत बताई हूं कि डोप टेस्ट की शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी मैक्सिको में हुआ और स्वीडन के पेंटाथलीट गुनर, गुनर लिलिंजेवाल का डोप टेस्ट किया गया और प्रथम डोप टेस्ट कब मिला था? 1960 रोम ओलंपिक में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।
नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट क्वेश्चन होंगे। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिसमें भी डाउट होगा आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।